बाहुबली, केजीएफ, पुष्पा, अखंडा, ये सारी रिकॉर्ड तोड़ फिल्में हैं। अब कोई बताओ कि इसमें कहां बाहुबली को किसी लौंडे से प्यार था, पुष्पा कहां किसी लेस्बियन के प्यार में पागल था, रॉकी भाई कहां फिल्म में मर्दानगी लौटाने वाले हकीम के यहां जाते हैं, लेकिन वो फिल्में चली ना। क्या Hindi सिनेमा के फिल्म मेकर्स के पास कोई ब्लैक मनी वगैरह तो नहीं आ गई कि इनकम टैक्स से बचने के लिए ये लोग जानबूझ के ऐसी फिल्में बना रहे हैं जो फ्लॉप हो जाए? पहले फिल्म बनी शुभ मंगल सावधान, लड़का नामर्द, शुभ मंगल ज्यादा सावधान, लड़का गे, चंडीगढ़ करे आशिकी, लौंडे से लौंडिया बने, लौंडे से प्यार कर बैठे। उस फिल्म के प्रमोशन में आयुष्मान या राजकुमार कहेंगे मैं डिफरेंट तरह के रोल करना चाहता हूं, इसलिए मैंने इंसान और गधे के बीच के इस लव स्टोरी को एक्सेप्ट किया है। मतलब ये सब क्या हो रहा है Hindi सिनेमा में? अब ये फिल्म मेकर्स एक एक्टर का हक छीनने लगेंगे तो कैसे काम चलेगा? जब एक बार ये तय हो चुका है कि गे, लेस्बियन, एलजीबीटीक्यू, बुढ़ापे में मां, होमोसेक्सुअल, लड़की की आवाज में सी काटना, इन सारे अनोखे सब्जेक्ट्स पर फिल्म बनाने के कॉपीराइट्स आयुष्मान खुराना ने ले रखे हैं, तो Rajkumar Rao को यह फिल्म कैसे दे दी गई? अरे भैया, बर्बादे गुलिस्ता करने को बस एक ही उल्लू काफी था, हर शाख पे उल्लू बैठे हैं, अंजामे गुलिस्ता क्या होगा? ढोंडू, कुछ कहना तुझे? नहीं। आइए डिस्कस करते हैं बधाई दो का ट्रेलर। तो फिल्मों में डरपोक किरदार निभाने वाले जबरदस्त एक्टर Rajkumar Rao इस बार पुलिस की वर्दी में दिखे हैं। एक पल को लगा आज Rajkumar Rao जानी वाले राजकुमार बनकर उभरेंगे, लेकिन दिल के अरमा आंसुओं में ऐसे बहे कि हीरो से मर्द बनना तो दूर, ट्रेलर में हीरो के हीरो भी ना रह सके। अरे भैया, गे निकल गए गे। देखा क्या सी काटा दर्शकों का ट्रेलर में? मतलब फिलहाल तो ऐसा ही लग रहा है। ट्रेलर देखकर तो पूरी फिल्म समझ आ जाती है। हाँ, एक सस्पेंस रखा जाता है, बट अगर Rajkumar Rao भी गे निकले तो वो सस्पेंस भी खत्म। बट मेरा सवाल यह है कि क्या Hindi सिनेमा के फिल्म मेकर्स के पास कोई ब्लैक मनी वगैरह तो नहीं आ गई कि इनकम टैक्स से बचने के लिए ये लोग जानबूझ के ऐसी फिल्में बना रहे हैं जो फ्लॉप हो जाए? आखिर Hindi सिनेमा कब अंडरवेयर से बाहर निकलेगा? ले देके इनके सब्जेक्ट्स, इनके थीम्स सेक्स से ऊपर उठते ही नहीं। हर दूसरी फिल्म में परिवार के बीच यही सेक्स की समस्या लेकर खड़े हो जाते हैं और पूरी फिल्म में बिना मतलब के कॉमेडी डालकर पूरे थीम की भी ऐसी तैसी कर डालते हैं। भाई अगर इतना ही इन सब्जेक्ट्स को खुलकर दिखाने का मन है तो एक सीरियस फिल्म बनाओ। या अलीगढ़ के बाद गाड़ी वहीं की वहीं फंसी रह गई। अलीगढ़ की बॉक्स ऑफिस कमाई से इन्हें पता चल गया कि इस तरह के सब्जेक्ट्स को कॉमेडी के बिना परोसना खतरनाक है। कॉमेडी के बहाने चार पांच लोग मूवी देख लेंगे, लेकिन वो भी कब तक भाई? शुभ मंगल सावधान के बाद ये सिलसिला खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा है। और अब न केवल ये सब्जेक्ट इरिटेट करने लगा है, बल्कि हर फिल्म में सेम सा प्लॉट बोर भी करने लगा है। केवल गे लेस्बियन वाले कैरेक्टर बदल दिए जाते हैं, कहानी वही की वही रह जाती है, जिसमें जबरदस्ती की कॉमेडी पंचेस अब हजम नहीं होते। मतलब क्या है ये? पहले फिल्म बनी शुभ मंगल सावधान, लड़का नामर्द, शुभ मंगल ज्यादा सावधान, लड़का गे, चंडीगढ़ करे आशिकी, लौंडे से लौंडिया बने, लौंडे से प्यार कर बैठे। अब कुछ नहीं बचा तो प्रेमी प्रेमिका दोनों ही गे और लेस्बियन या ऐसा ही कुछ। मतलब साला जिए कि नहीं जिए।
ऐसा लग रहा है जैसे शुभ मंगल सावधान और शुभ मंगल ज्यादा सावधान को निचोड़ के मशीन में डाला और उसका जो जूस बाहर निकला है उसे बधाई दो का नाम दे दिया गया है। और भैया राजकुमार, ये आप किसके जूते में पैर डाल रहे हो भाई? और पैर डाला तो डाला, कम से कम चाल तो अपनी रखते। उसके जूते पहनकर चाल भी तुम्हारी उसके जैसी हो गई, यानी आप भी उसी की तरह एक्टिंग करने की कोशिश करते दिख रहे हो। अरे अच्छी खासी फिल्म आप कर रहे थे, बरेली की बर्फी, न्यूटन, लूडो, अब ये किस तरह की फिल्में सेलेक्ट करने लगे भैया? सीरियसली, अब ऐसे थीम्स जिनसे पब्लिक ऊब चुकी है उन पर फिल्में बनाए जा रहे हो और फिर कहते हो एक्टिंग देखिए साहब। अरे एक्टिंग तो तब देखेंगे ना जब कहानी में दम होगा। तुम अपना ग्रेड बढ़ाने को तैयार नहीं हो, कमर से ऊपर आने को तैयार नहीं हो, बिलो द बेल्ट कब तक चलेगा? मुझे लगता है अब इसके बाद तो जानवरों के साथ सेक्स दिखाना बाकी रह गया है। एंड who knows, वो भी जल्दी देखने को मिल जाए। और उस फिल्म के प्रमोशन में आयुष्मान या राजकुमार कहेंगे मैं डिफरेंट तरह के रोल करना चाहता हूं, इसलिए मैंने इंसान और गधे के बीच के इस लव स्टोरी को एक्सेप्ट किया है। यह मुझे बहुत चैलेंजिंग रोल लगा है। अरे भाई चैलेंजिंग तो होगा ही, किस सीन में गधे की कितनी दुलत्तियां खानी पड़ी होंगी वो तो आपको ही पता है। मतलब यार एकदम हक देते हो, मतलब वो, वो वाले हक की बात कर रहा हूं। हम कहते हैं डिफरेंट स्टोरी लेकर आओ, और ये Hindi सिनेमा ज्यादा ही सीरियस हो जाता है और अलग करने के चक्कर में बकवास कहानी ले आते हैं, और अलग भी क्या, वही एक कंसेप्ट को घुमा फिराकर दोबारा ले आते हैं। और फिर जब दक्षिण सिनेमा की तारीफ करते हैं तो इनको बुरा लग जाता है। अरे भैया बाहुबली, केजीएफ, पुष्पा, अखंडा, ये सारी रिकॉर्ड तोड़ फिल्में हैं। अब कोई बताओ कि इसमें कहां बाहुबली को किसी लौंडे से प्यार था, पुष्पा कहां किसी लेस्बियन के प्यार में पागल था, रॉकी भाई कहां फिल्म में मर्दानगी लौटाने वाले हकीम के यहां जाते हैं, लेकिन वो फिल्में चली ना। और तुम तो इसी पैंट नाड़े में अभी तक सिमटे हुए हो। दिमाग खोलो भाई, हमारे देश की संस्कृति इतनी रिच है कि उस पर सदियों तक फिल्में बना सकते हो, कहानियां खत्म नहीं होंगी, लेकिन उसके लिए पश्चिमी देशों द्वारा दिए गए इस पागलपन से बाहर आना होगा। बाकी जाते जाते इस तरह के सब्जेक्ट्स पर लगातार फिल्म बनाने वालों को इतना ही कह सकता हूं, get well soon, have a nice day.